हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे copying एंड मूविंग टेक्स्ट, यानी कि हम अपने टेक्स्ट को कैसे कॉपी कर सकते हैं और कैसे मूव कर सकते हैं। कॉपी और मूव करने से पहले हमें ये जानना है कि कॉपी में और मूव में क्या डिफरेंस होता है। Copy means to create a duplicate copy of the selected text, यानी कि जो हमने डाटा लिखा है, टेक्स्ट लिखा है, उसकी हमें क्या करनी है, एक डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट करनी है। Whereas moving copy, moving text का मीनिंग क्या होता है कि अपने टेक्स्ट को एक जगह से दूसरी जगह पर क्या करना, उसको शिफ्ट करना। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा कंप्यूटर, ठीक है, मैंने कंप्यूटर को क्या किया, सिलेक्ट किया। कॉपी करने के लिए या मूव करने के लिए सबसे फर्स्ट जो स्टेप है आपका वो क्या है कि आपको अपने टेक्स्ट को क्या करना है, सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद में होम कमांड में आपको जाना है और वहाँ पर क्लिपबोर्ड नाम से क्या है आपका ग्रुप है, उस ग्रुप में आपका एक ऑप्शन है कॉपी। वहाँ से आपको इस जो टेक्स्ट है आपका आपका उसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद में आपको अपने टेक्स्ट कर्सर जो है वहाँ प्लेस करना है जहाँ पर जहाँ पर आप अपने डाटा को क्या करना चाहते हैं, कॉपी करना चाहते हैं। तो उसके बाद जहाँ पर आप कर्सर ले आए हैं उसके बाद आपको क्या करना है, पेस्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपका जो कंप्यूटर है उसकी क्या हो चुकी है, एक डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट हो चुकी है। लेकिन जब हम मूव ऑप्शन का सिलेक्ट करते हैं तो मूव ऑप्शन क्या कहता है कि आपने अपने डाटा की डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट नहीं कर रहे हो, बल्कि क्या कर रहे हो, उसको शिफ्ट कर रहे हो। जैसे जो मेरा फर्स्ट कंप्यूटर है, मैंने उसको क्या किया, सिलेक्ट किया, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद में मैंने क्या किया, होम कमांड में आपका क्या है, कट ऑप्शन है, इसको मैं मूव करना चाहती हूँ। कट जैसे ही मैंने किया तो जो मेरा फर्स्ट कंप्यूटर लिखा हुआ था वो वहाँ से क्या हो चुका है, इरेज हो चुका है। अब मैं जहाँ पर भी अपने कर्सर को लेकर जाऊंगी तो देखिएगा जो मैंने डिलीट किया, इरेज किया है वहाँ से वही क्या हो जाएगा, लिखा हुआ आएगा। ये देखिए कंप्यूटर, जैसे पहले क्या हुआ था कि आपकी दो कंप्यूटर्स लिखे गए थे, लेकिन अभी आपका जो है वो पहले वाला जो कंप्यूटर है वही आपका शोर है। अगर इसको मैं और दूसरे तरीके से करके दिखाती हूँ आपको ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। मूव, अभी जो कंप्यूटर मैंने लिखा है यहाँ पर मैंने क्या किया, उसका कलर चेंज कर दिया ताकि आपको डिफरेंस पता चल जाए इस कंप्यूटर में और इस कंप्यूटर में जो मैंने कॉपी और मूव किया है, ठीक है। तो मैंने इसको क्या किया, सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद में हमने होम कमांड में कट ऑप्शन चूज किया, कट कर दिया हमने। अब जो मेरा कंप्यूटर रेड कलर से लिखा हुआ तो वो क्या हो चुका है, यहाँ से इरेज हो चुका है। अब मैं इसको यहाँ पर क्या करना चाहती हूँ, पेस्ट करना चाहती हूँ। तो पेस्ट करने के लिए हम होम कमांड में क्या चूज़ करेंगे, पेस्ट ऑप्शन का चूज़ करेंगे। जैसे ही मैंने पेस्ट ऑप्शन पे क्लिक किया तो जो मेरा रेड कलर से कंप्यूटर लिखा हुआ था वो क्या हो चुका है, यहाँ पर पेस्ट हो चुका है। तो कॉपी में और पेस्ट में, मूव में क्या डिफरेंस है कि कॉपी में आपकी एक डुप्लीकेट कॉपी जनरेट हो जाती है, वेयर एज मूव में आपका डाटा जो है वो क्या हो जाता है, शिफ्ट हो जाता है। हम इसको फिर से क्या करते हैं, कॉपी करते हैं और ये जो हमारा ब्लैक कंप्यूटर से लिखा हुआ कंप्यूटर, यहाँ पर हम अपने जो डाटा है उसको पेस्ट करते हैं। तो देखिए कॉपी का मीनिंग आपको समझ में आ गया आ गया होगा कि हम क्या कर रहे हैं, कॉपी जनरेट कर रहे हैं, लेकिन हम जब मूव करते हैं तो उसका मतलब क्या है कि हम अपने डाटा को शिफ्ट कर रहे हैं।